Hello everyone, good morning to all, dear student, I have completed chapter 4 in course book, practice book and notebook also. Today I will start a new chapter, chapter number 5, plants. आज हम इग नया chapter स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिसका नाम है plants. Let's see in your book, chapter number 5. What is the name of this chapter? इस chapter का नाम क्या है? plants. Can you imagine a world without plants? means, क्या तुम बिना पौदों के संसार की कल्पना कर सकते हो? Look at the picture, नीचे दियो ये picture को देखो. Would you like to live in such a place? means, क्या तुम ऐसे इस्थान पर रहना पसंद करोगे? Draw and color the picture to make it look good. means, चित्र को सुन्दर देखने के लिए उसे draw करके उसमें color करना है. Let's find out, चलो पता लगाते हैं, plants are everywhere, हर जगे पौधे होते हैं, plants are founded everywhere on earth, प्रतिवी पर हर जगे पौधे पाए जाते हैं, they make our world a beautiful place to live in. पौधे रहने के लिए संसार को सुन्दर बनाते हैं, they grow on land, वो जमीन पर बढ़े होते हैं, and even in water, यग दब वो पानी में भी grow होते हैं, बढ़ते हैं. सौना लिपसिन्न हिली एरिया, सौना पाड़ी छित में रहती है, apple and cherry trees surrounded her house, उसके घर के चारों तरप, apple और cherry के पेड़ हैं. अजीज लिपसिन्न डेजर्ड, अजीज रिगिस्तान में रहता है, इबायट बैराइटी ओप केक्टस प्लांट ग्रो देया, बीज जो केक्टस प्लांट की बैराइटी होती हैं, वो वहां रिगिस्तान में बहुत बढ़ती हैं. बैराइटी अप कैक्टस प्लांट ग्रो इन डेजर्ट मीस जो कैक्टस कांटेदार पौधे होते उनकी जितनी भी बैराइटियां होते वो रेगिस्थान में पाए जाए आरुन्स हाउस है बैक् कोकोनट ट्रीस एराउंड उत मींस आरुन की गर के चारो तरब बड़े बड़े नारील के पेड्ण है ही लिपस नियार ned केरला मीण्स गेरल में समुद्र के किनारे रहता है तो कोकोनट प्लांट जाते हैं समुद्र के किनारे लास्ट समर वरुन वेन टो इस ग्रांड मास हाउस इन चित्तूर मीज पिछली गर्मियों में वरुन अपनी दादी मा के घर चित्तूर में गया यह सो हंडर्ड्स ओफ मैंगो ट्रीज अन दा वे इस रास्ते में उसने मैंगो के सौपिड देखे नेला अपाट्मेंटे लिली पॉंड इण पार्क मींश नेला के अपाट्मेंट में एक लिली का ताला पार्क में है दा वाटर लीँट्टिफमेंश लुक ब्यूतिफूल मीन्स तैला में वाटर ** चुन्दर डिखती आग dear student it is enough for today now this is your homework you have to read today's work at least two time at your home thank you have a nice day bye